Next question, question says, uh, 2013 का सवाल है। It says the wavelength lambda E of an electron and lambda P of photon. यहाँ पे ध्यान देना, photon पूछा है, प्रोटॉन नहीं। हाँ, photon of same energy E are related by, दोनों के बीच में रिलेशन क्या है वो बताना है। चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। और यहाँ पे जो हम, अ, इलेक्ट्रॉन है उसकी जो लैम्डा लिखेंगे, उस लैम्डा को हम यहाँ पे लिख सकते हैं H divided by under root two M E, ये आपका लैम्डा ऑफ इलेक्ट्रॉन लिखा जाएगा। अ, इसको ऐसे लिख लेते हैं इलेक्ट्रॉन। ऑलराइट, photon जो है उसके लिए आप जो लैम्डा है, क्योंकि फोटॉन्स का मास नहीं होता तो उसके लिए लैम्डा हम यहाँ ऐसे ना लिखे, आ, उसके लिए ले-, लिखेंगे lambda photon will be equal to H divided by, आ, उसको यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे, आ, इसको आप लिखेंगे H C divided by E, ये आपकी लैम्डा photon है। नाउ अब यहाँ पे दोनों के बीच में हमें रिलेशन बताना है और यहाँ पे हमें, आ, आ, ई की सुपारी देनी होगी। तो इसको अगर हम, ये आपकी क्वेश्चन नंबर 1 है, ये क्वेश्चन नंबर 2 है, आ, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी सेम है, ठीक है। तो अगर दोनों को हम स्क्वायर कर दें, आ, इसको ऐसा करते हैं, 1 का स्क्वायर उसको आप डिवाइड कर दें 2 से, आ, ये डिवाइड है, उसको आप 1 के स्क्वायर को 2 से डिवाइड कर दें तो आपका ये बनेगा लैम्डा ई का square divided by lambda P will be equal to, ये बनेगा आपका H square divided by two M E multiplied by, इसका रेसिप्रोकल ले लेते हैं, ये आ जाएगा E divided by H C. यहाँ पे आपका ई कैंसिल हो जाएगा, यानी कि बचेगा लैम्डा ई का square divided by lambda P will be equal to H, एक ऊपर एच बचा, ई कैंसिल हो गया, divided by two M C ये बचेगा, और ये वैल्यू आपकी कांस्टेंट है। अब इस सारी कहानी का सार ये हुआ, विच इम्प्लाइज आपका लैम्डा ई जो है, आ, उसका square will be proportional to, हम कह सकते हैं लैम्डा पी हो जाएगा, ठीक है। तो ये इनके बीच में रिलेशन आएगा, तो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number C would be the right answer.